पहले हम लोग बात स्टार्ट कर लेते हैं Crown Jewel के ओपनिंग मैच से। तो एज पर रिपोर्ट अभी के लिए फ़िलहाल गाइज़ ये बात कंफर्म है कि ओपनिंग मैच होगा Brock Lesnar versus Bobby Lashley के बीच। जी हाँ गाइज़ ये मैच होने वाला है ओपनिंग एंड मेन इवेंट होगा Roman Reigns and Logan Paul का मैच, जो कि होगा अनडिस्प्यूटेड टाइटल का मैच। तो ओपनिंग एंड मेन इवेंट काफ़ी कमाल के होंगे, तो अब वेट करो Crown Jewel का। बाकी वर्ल्ड कप होने वाला है WWE में, अगले हफ्ते स्मैकडाउन पर ये चीज़ होने वाली है। एंड WWE ने आज आउट ऑफ नोवेयर इस चीज़ को अनाउंस किया कि वर्ल्ड कप होने वाला है फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन पर। एंड अगले स्मैकडाउन से ये चीज़ स्टार्ट होने वाली है। भाई पता नहीं कुछ अलग ये चीज़ है, बाकी let's see क्या चीज़ होती है। वैसे अगले स्मैकडाउन के लिए अनडिस्प्यूटेड टैग टीम टाइटल्स के लिए न्यू डे का मैच ऑफिशियल है, वो फेस करेंगे उसोस को या फिर ब्रॉलिंग ब्रूट्स को, मतलब जो चैंपियन रहते हैं Crown Jewel के बाद उनको। और साथ ही में शो के ऊपर एक सिंगल्स मैच भी WWE ने अनाउंस किया है, जहाँ पर अपने शिंसुके नाकामुरा सैंटोस एस्कोबार का फेस करने वाले हैं। तो ये फ़िलहाल चीज़ें अनाउंस है अगले स्मैकडाउन के लिए। और मिया यम को WWE में हमें वापस ट्रिपल एच लाते हुए दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि गाइस WWE interested है मिया यम को कंपनी में वापस बुलाने के लिए। एंड मिया यम हमें जो है पॉसिबली बहुत जल्द WWE में अपना कमबैक करते हुए दिखाई दे सकती है। और let's see guys क्या उनका कब रिटर्न हमें दिखाई देता है। ट्रिपल एच बहुत सारे एनएक्सटी के रिलीज स्टार्स को ला रहे हैं, बाकी ये भी एक होने वाला है उनमें से नाम। और निक खान फ़िलहाल जो है WWE के अंदर है, इस बात सभी को पता है। निक खान ने WWE के साथ एक नई डील साइन की है एंड ये भी एक मल्टी ईयर डील है डील है। एंड अभी बहुत टाइम के लिए भी फ़िलहाल जो है अपने निक खान जो WWE के साथ स्टिल रहेंगे। एंड निक खान का WWE के साथ एक और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि उन्होंने रिन्यू किया है। और गाइस रॉलिंस के लिए अभी फ़िलहाल कुछ न्यूज़ निकल कर सामने नहीं आई कि क्या रॉलिंस का प्लान है सऊदी अरेबिया में स्टिल, अभी तो कुछ WWE में चीज़ें अनाउंस भी नहीं की। तो गाइस जी हाँ, शायद रॉलिंस डेफिनेटली Crown Jewel में होने वाले हैं, लेकिन हमें रॉलिंस बीच में आते हुए दिखाई देंगे शो की एंड वो आएंगे एंड डायरेक्टली उनका ओपन चैलेंज देंगे, ऐसा कुछ फिलहाल प्लान है। एंड WWE इस चीज़ को पहले से ही जो है लीक वगैरह नहीं करना चाहती कि पहले से अनाउंस नहीं करेगी, डायरेक्टली ये चीज़ों की। बाकी इससे बड़ी चीज़ है कि कौन इसको एक्सेप्ट करता है, आपके दिमाग में कौन सा नाम है कमेंट में बताना। एंड गाइज are truth फिलहाल एनएक्सटी के शो पर इंजर्ड हुए थे जब वो ग्रेसन वॉलर I think या फिर जो मैच था उनका उसके अंदर वो इंजर्ड हुए थे, लेकिन गाइज बताया जा रहा है कि बहुत सीरियस इंजरी एंड बहुत ही सीरियस इंजरी है आर ट्रुथ के लिए एंड उनको WWE से थोड़े टाइम के लिए ऑफ रहना पड़ेगा। होप करते हैं कि जो है ये इंजरी है ज़्यादा से ज़्यादा सीरियस ना हो एंड सारी चीज़ें रिकवर हो जाए जल्दी से। एंड हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की जो कि जुड़ी है स्कारलेट बूड्रो के बारे में। तो स्कारलेट का फ़िलहाल जो है एक मैच अनाउंस हो चुका है एंड स्कारलेट का इस हमें जो है कम्पीट करते हुए दिखाई देने वाली है।
एंड फिलहाल जो स्कारलेट का मैच होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पर से कैलरा कैरियंस के अगेंस्ट। एंड ये स्कारलेट का मैच है। Let's see क्या स्कारलेट इस वाले मैच में जीतती है या फिर नहीं। वैसे बता दूं कि ये जो है WWE के अंदर नहीं होगा, ये किसी अदर प्रमोशन के अंदर होने वाला है मैच। एंड हम लोग बात करते हैं टेक्सास रैटलस्नेक स्टोन कोल्ड के बारे में, जो कि हमें पॉसिबली कम बैक करते हुए दिखा दे सकते हैं। जी रेसल वुड की रिपोर्ट है एंड उनका मानना है कि ट्रिपल एच हमें स्टोन कोल्ड को वापस बुलाते हुए दिखाई देंगे अगले साल रेसलमेनिया में। एंड गाइस स्टोन कोल्ड जो है रेडी है एक मैच के लिए अगले साल रेसलमेनिया में। उनकी कमाल की रेसलमेनिया 38 की परफॉर्मेंस के बाद वो आने वाले हैं रेसलमेनिया 39 के लिए एंड वो रेडी है मैच में कम्पीट करने के लिए है। और definitely triple H Stone Cold को इंट्रोड्यूस करेंगे एंड उनका मैच होगा। बाकी देखते हैं अगले साल किस तरीके का कमाल का मैच स्टोन कोल्ड डिलीवर करते हैं। इस साल तो बहुत कमाल का मैच दिया केविन ओवेंस के अगेंस्ट। बाकी अगले साल आप किसके अगेंस्ट उनका मैच देखना चाहते हो comment में आप लोग मुझे आपके ओपिनियंस डेफिनेटली बता सकते हो। एंड हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की and Roman Reigns and Logan Paul के मैच के बारे में अपडेट्स है। एंड फिलहाल गए जो लोगन पॉल ने एक वार्निंग दी एंड वो कहते हैं today I become WWE champion. And फिलहाल WWE ने भी जो है रेंदर डाली है दोनों टाइटल को लेकर एंड क्या लोगन पॉल चैंपियन बनेंगे ऐसा फिलहाल WWE का कहना है। बाकी आपको क्या लगता है? एंड इतना ही नहीं गया, स्टेडियम के बाहर एक तगड़ी लाइटिंग भी की है ब्रे वायट के फायरफ्लाई जो फ्लाई है उसको लेकर and Roman Reigns and Logan Paul की भी एक तगड़ी लाइटिंग जो है बाहर स्टेडियम की, जो कि आज हमें शो में दिखाई देगी। तो भाई बहुत कमाल की जो है डब्ल्यू डब्ल्यू टेक्नोलॉजी यूज़ कर रही है। बाकी फाइनल अपडेट की ओर बढ़ते तो रोमन रेंस का एक बड़ा रिकॉर्ड खतरे में है एंड पॉसिबली क्या पता ये रिकॉर्ड टूट भी जा सकता है आज। एंड गाइस फिलहाल रोमन रेंस को यूनिवर्सल चैंपियनशिप होल्ड के बहुत दिन हो चुके हैं एंड रोमन रेंस को आज टोटल जो है यूनिवर्सल चैंपियनशिप को होल्ड किए हो चुके हैं टोटली सात सौ छियानवे दिन एंड रोमन रेंस चार दिन बाद 800 डेज एज कम्पीट करेंगे एज यूनिवर्सल चैंपियन। लेकिन क्या लोगन पॉल आज चैंपियन बनते हैं तो ये रोमन रेंस का बड़ा रिकॉर्ड जो टूट सकता है। बाकी आपको क्या लगता है क्या ये चीज़ होगी या फिर नहीं? वैसे गाइस चार मैं आपको प्रेडिक्शन बता देता हूँ, ये ज़्यादा सीरियस तो नहीं लेकिन बताया जा रहा है चार, चार ऐसी थिंग में भी हो सकती है Roman Reigns and Brock Lesnar Logan Paul के मैच के एंड में। पहली चीज़ हो सकती है लोगन पॉल टाइटल जीत सकते, दूसरी चीज़ हो सकती है जेक पॉल टर्न कर सकती है लोगन पॉल पर, तीसरी चीज़ हो सकती है जे ऊसो रोमन रेंस को धोखा दिया एंड चौथी चीज़ हो सकती है पॉल हेमन रोमन रेंस पर टर्न हो। बाकी आपको क्या लगता है comment में बताना। बाकी थोड़ी देर में Crown Jewel स्टार्ट होगा एंड मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।